हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग सब? स्वागत है सबको सुपर Engineer चैनल में। और आज जिस टॉपिक में हम लोग बात करेंगे वो सबको पता है, थंबनेल से तो सब लोग जान गए होंगे, क्योंकि ये जो सेल है साल में सबसे बड़ा सेल flipkart का Big Billion Day सेल और amazon का great Indian shopping festival sale, ये चालू हो चुका है। ये दो तारीख से प्राइम मेंबर और प्लस मेंबर के लिए और तीन तारीख के लिए non prime non plus member के लिए और लोगों के लिए अवेलेबल है। ठीक है, तो ये वाले वीडियो में हम लोग केवल मोबाइल का डील देखेंगे, ओनली deals ऑन मोबाइल। जीरो से टेन के, टेन के से ट्वेंटी के, ट्वेंटी के से थर्टी के, ऐसे up to super premium range तक मैं चूज किया हूँ। उसको सबके बारे में डिटेल में बताऊंगा आपको, कौन सा आपको लेना चाहिए, कौन सा आपको उसमें क्या प्रोज है, क्या कौन से है, थोड़ा बहुत मैं बताऊंगा, क्योंकि एक वीडियो में इतने सारा मोबाइल कवर करना है। और बाकी जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम अलग electronics, अलग कुछ offers के, बेस्ट offers के बारे में डिस्कस करेंगे। ये जो वीडियो है ये एक्सक्लूसिवली फॉर Mobiles रहेगा। ओके, तो टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग चलते हैं डायरेक्ट deals पेज पे। वहीं पे मैं आपको दिखाता हूँ क्या-क्या मैं चूज किया हूँ, क्या-क्या deals में पिक किया हूँ। ओके, तो दोस्तों सबसे पहला जो मेरा डील है, सबसे क्रेजीएस्ट डील जो इसको बोलते हैं, वो है एप्पल iPhone 12 के ऊपर। जैसे सबको पता है, इसको flipkart ने बहुत दिन से टीज किया था एप्पल iPhone 12 और एप्पल iPhone 12 मिनी पे। एप्पल iPhone 12 सिक्सटी फोर जी बी जो अवेलेबल हो रहा है अभी flipkart में forty eight thousand nine hundred ninety nine पे। तो मैं आपको दिखाता हूँ मेरा डील पे जो एप्पल iPhone 12 है वो है forty eight thousand nine hundred ninety nine. दोस्तों मैं आपको बताता हूँ एप्पल iPhone 12 के ऊपर इससे अच्छा डील कभी हो ही नहीं सकता। जो फ़ोन लॉन्च हुआ था सेवन नाइन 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 नाइन, मतलब अस्सी हज़ार रुपये में, वो आज आपको मिल रहा है फोर्टी नाइन थाउजेंड रुपीज़ में। ये बहुत अच्छा डील है आपके लिए। और ये Big Billion Day निकल जाएगा तो इसका प्राइस फिर बढ़ के अराउंड सिक्सटी थाउजेंड रहेगा, मैं बता रहा हूँ। और ये जो है forty eight thousand nine hundred ninety nine है। अगर इसमें मैं one twenty eight G B select कर देता हूँ तो ये आपको आएगा fifty three thousand nine hundred ninety nine. जिन लोगों को थोड़ा सा मेमोरी की ज़्यादा ज़रूरत है तो उन लोगों को यही डिवाइस चूज़ करें, मैं बता रहा हूँ, मैं आपको सजेस्ट करूँगा यही डिवाइस चूज़ करें वन ट्वेंटी एट जी बी, क्योंकि एप्पल में थोड़ा मेमोरी की ज़्यादा ज़रूरत पड़ता है हाई हाई क्वालिटी वीडियोज़ और, और स्टफ्स के लिए। तो और एप्पल iPhone 12 मिनी ये भी काफ़ी अच्छा डिवाइस है। इसमें ए फोर्टीन चिप है जो एप्पल iPhone 12 में है। ये काफ़ी हैंडी है, कुछ लोगों को छोटा फ़ोन बहुत पसंद होता है, इसलिए उन लोगों के लिए ये फ़ोन बहुत ज़्यादा अच्छा है। ये फ़ोन आपको अवेलेबल हो रहा है थ्री सिक्स नाइन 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 में। ओके, तो नेक्स्ट डील मेरा जो है सुपर प्रीमियम रेंज में वो है OnePlus nine Pro. OnePlus nine Pro जो है ये आपको amazon में मिलेगा। दोस्तों मैं आप सबके लिए बता दे रहा हूँ, ये जो भी डील मैं बता रहा हूँ ये एक्सक्लूडिंग बैंक ऑफर है। इसके ऊपर आपको बैंक ऑफर लगेगा, जैसे कि flipkart में एक्सिस और आईसीआईसीआई बैंक में है, बैंक का ऑफर है लग रहा है, और amazon में आपको एचडीएफसी बैंक का ऑफर लग रहा है। ठीक है, तो amazon में OnePlus 9 Pro जो है ये आपको मिल रहा है सिक्सटी थाउजेंड में। जो फ़ोन लॉन्च हुआ था सिक्सटी फाइव थाउजेंड में, ये आपको फाइव फोर थाउजेंड डिस्काउंट मिल रहा है। और इसके ऊपर आप एचडीएफसी में और थ्री और थ्री थाउजेंड रुपीज़ डिस्काउंट ले सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा डिवाइस है। इसमें आपका फ्लैगशिप चिपसेट आता है eight eight Snapdragon eight eight eight.
ठीक है। तो नेक्स्ट डील जो है मेरे पास वो है OnePlus 9 का। ये OnePlus 9 है, ये आपको सेल में मिल रहा है forty six thousand nine hundred ninety nine पे, और इसके ऊपर आप एच डी एफ सी बैंक का कार्ड का ऑफर भी ले सकते हैं। और एच डी एफ सी बैंक में ये सात हज़ार का डिस्काउंट इसमें आ रहा है, तो ये इफेक्टिव आपको फोर्टी थाउजेंड में ही आएगा, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा डील है आपके लिए। इसमें भी फ्लैगशिप प्रोसेसर स्नैपड्रैगन 888 है, तो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रिलेटेड फ़ोन है। दोस्तों मैं आपको बता दे रहा हूँ, और ये मेरा वन प्लस के अगेंस्ट में नहीं है, मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। अगर आपको फ़ोन वन प्लस को ख़रीदना है तो OnePlus 9 लीजिए, लेकिन OnePlus 9R मत लीजिए। OnePlus 9R का कैमरा क्वालिटी मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, that is a honest opinion. OnePlus 9 का कैमरा क्वालिटी अच्छा है, OnePlus 9 Pro का कैमरा क्वालिटी और ज़्यादा अच्छा है। ओके, नेक्स्ट जो मेरा पिक है वो है Vivo X70 Pro। ये जिन लोगों को कैमरा बहुत ज़्यादा पसंद है वो ये दो डिवाइस चूज़ कर सकते हैं, ये है Vivo X70 Pro और Vivo X70 Pro Plus। हो सकता है कि Vivo ब्रांड के लिए आप थोड़ा सा हिचकिचाएं कि मैं Vivo के लिए X70 Pro जो है वो आता है forty six thousand nine hundred ninety पे, और जो Vivo X70 Pro Plus है वो आता है seventy nine thousand nine hundred ninety पे। आपको ये मन में आ रहा हो कि मैं Vivo ब्रांड के लिए मैं फोर्टी एट थाउजेंड या फिर एट्टी थाउजेंड क्यों खर्च करूँ। दोस्तों ये बिल्कुल भी गलतफहमी मन से हटा दीजिए, क्योंकि इसका जो कैमरा है वो जीस ऑप्टिक्स से आता है और जीस जो है काफ़ी अच्छा क्वालिटी का ऑप्टिक्स है। और ये, ये डिवाइस को मैं एक यूट्यूबर मेरा दोस्त के पास मैं देख चुका हूँ, ये डिवाइस का कैमरा क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको कैमरा फोकस्ड फ़ोन चाहिए तो आपके लिए ये दो डील है, Vivo X70 Pro Plus और Vivo X70 Pro। इसमें भी आपका फ्लैगशिप जो प्रोसेसर है Vivo X70 Pro Plus में आता है स्नैपड्रैगन 888 प्लस ये आता है, ठीक है। और Vivo X70 Pro जो है इसमें आता है डायमेंसिटी 1200 का Dimensity MediaTek Dimensity 1200 chipset, वो भी काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है। लेकिन अगर आपको रियली ज़्यादा कैमरा सेंट्रिक फ़ोन चाहिए तब आप इसको इस ये वाला फ़ोन को चूज़ करें, ठीक है। तो नेक्स्ट डील जो है हम लोग आते हैं थर्टी थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच में। दोस्तों ये जो थर्टी थाउजेंड को लेके फोर्टी थाउजेंड के बीच का जो रेंज है ये आ, खास करके ये हम इंडियन लोगों को थोड़ा मिड रेंज प्रीमियम वाला जो रेंज है ये काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये वाले रेंज के लिए हम लोग मैं कुछ पिक्स किया हूँ, वो वो वाला जो मैं डील पिक किया हूँ वो आपको मैं बता देता हूँ। दोस्तों मैं जो ये रेंज में जो पिक किया हूँ मैं आपको बताता हूँ। मेरा पहला पिक है मोटोरोला एज ट्वेंटी प्रो। इसका सबसे बड़ा जो यूएसपी है वो है इसका एंड्रॉयड वर्जन। ये प्योर एंड्रॉयड के साथ आता है। जो लोगों का, जो लोग जेन्युइन ऑथेंटिक मोटोरोला यूजर है उनको पता है मोटोरोला में और गूगल पिक्सल में प्योर एंड्रॉयड आता है, ठीक है। तो ये जो एंड्रॉयड है एंड्रॉयड 12 के साथ आएगा और एस ट्वेंटी प्रो जो है इसमें चिपसेट जो रहेगा स्नैपड्रैगन 870 रहेगा और रैम जो है एट जी बी रहेगा और इसका अलग वेरिएंट्स भी रहेगा। इसका जो मेन यूएसपी दो चीज़ है, एक है आपका मोटोरोला का ब्रांडिंग, दूसरा चीज़ है प्योर एंड्रॉयड, और ये काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देगा ऐसे कंपनी क्लेम करता है। और इसमें five thousand M H battery भी है। नेक्स्ट जो मेरा पिक है ये है Samsung Galaxy S twenty F E five G. ये जो फ़ोन है ये लॉन्च हुआ था काफ़ी ज़्यादा रेंज में, करीब करीब फिफ्टी थाउजेंड प्लस फिफ्टी थाउजेंड था, लेकिन ये सेल में आपको मिलेगा ये thirty six thousand nine hundred ninety rupees में। और इसमें जो यूएसपी है ये है स्नैपड्रैगन एट सिक्सटी फाइव प्रोसेसर और स्नैप सैमसंग का वन यू आई। और सबसे बड़ी चीज़ है ये आपको एस ट्वेंटी का फीलिंग दे देगा। एस ट्वेंटी जो हायर वाला वर्जन है ये S twenty F E fan edition जिसको बोलते हैं, और इसमें फाइव जी है और काफ़ी अच्छा फ़ोन है, आप काफ़ी अच्छा फील भी आता है, फोटोज़ भी काफ़ी अच्छे आते हैं, ठीक है। दोस्तों नेक्स्ट जो मेरा पिक है वो है एप्पल iPhone 11, जो मैं खुद भी यूज़ कर रहा हूँ एक साल से। काफ़ी अच्छा डिवाइस है, मैं बता रहा हूँ इस साल भी उसको आप खरीद सकते हैं। उसके बाद भी आपको चार साल का आईओएस अपडेट मिलते रहेगा और ये काफ़ी अच्छा डिवाइस है। A thirteen bionic chip processor है। आज के डेट में उस रेंज में भी आपका इतना स्पीड का प्रोसेसर कोई नहीं दे रहा है, तो ये काफ़ी अच्छा डिवाइस है। और ये आपको सेल के दौरान मिल रहा है thirty eight thousand nine hundred ninety nine पे, ठीक है। नेक्स्ट जो मेरा पिक है ये है Oppo Reno 6 Pro 5G और इसका जो प्राइस है thirty nine thousand nine hundred ninety rupees है। पहले का जो प्राइस था ये फोर्टी सेवन थाउजेंड था, तो सेवन थाउजेंड का डिस्काउंट इस सेल में मिल रहा है। ये काफ़ी अच्छा फ़ोन है, इसमें मीडियाटेक ट्वेल्व हंड्रेड डायमेंसिटी प्रोसेसर है और इसका जो यूएसपी है वो है उसका कर्व्ड स्क्रीन और ट्वेल्व जी बी रैम और 65 वाट सुपर वूक चार्जिंग इसमें आता है। दोस्तों मैं बता देता हूँ 65 वाट जो चार्जिंग है ये OnePlus 9 Pro और 9 में आता है और Oppo Reno 6 Pro में भी वही सेम टेक्नोलॉजी का 65 वाट चार्जिंग है। काफ़ी फास्ट है, 35 मिनट में फुल चार्ज हो जाता है। काफ़ी अच्छा डिवाइस है। इसको आप अगर 30 से 40,000 बजट है तो आप इसको देख सकते हैं। तो दोस्तों मेरा नेक्स्ट पिक है Realme GT 5G। इसका जो मेन यूएसपी है वो है फ्लैगशिप प्रोसेसर इसका स्नैपड्रैगन 888 और अगर जो पहले का जो मैं फ़ोन बताया ओप्पो रेनो 6 में और Realme GT 5G में, उसमें ज़्यादा कुछ अंतर नहीं है, प्रोसेसर में दोनों में सेम है। अगर कुछ स्कोर देखेंगे आप अनटू टू स्कोर वगैरह, वो भी लगभग सेम है। लेकिन जिन लोगों को स्नैपड्रैगन प्रोसेसर प्यारा है वो लोग Realme GT चूज़ करें, और जिन लोगों को डायमेंसिटी प्रोसेसर 1200 प्रोसेसर पे भरोसा है वो लोग ओप्पो पे जा सकते हैं। डेफिनेटली ओप्पो का डिज़ाइन अच्छा है और Realme GT 3 एक गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन है, इसलिए नाम उसका GT रखा गया है और दोनों में 5G अवेलेबल है। ओके तो दोस्तों इसमें में थर्टी टू फोर्टी के ख़त्म हो जाता है। अब आते हैं जो मिड रेंज फ़ोन है ट्वेंटी से थर्टी के के बीच में। ट्वेंटी से थर्टी के के बीच में मेरा सबसे पहला पिक रहेगा आईफोन SE। मेरा सबसे पहले पिक रहेगा आईफोन SE। iPhone SE जो है इसका सबसे बड़ा यूएसपी जो है वो एप्पल A13 बायोनिक प्रोसेसर है। काफ़ी फास्ट फ़ोन है, इतने कम रेंज में 26,999 में मिल रहा है ये सेल के दौरान, और इतने अच्छे कम प्राइस में बहुत अच्छा फ़ोन है, नो डाउट। हाँ, इसमें आपको एक चीज़ में हिचकिचाहट हो सकती है क्योंकि इसका स्क्रीन जो है फुल स्क्रीन नहीं है, पुराना आईफोन वाला डिज़ाइन है, लेकिन इसका जो प्रोसेसर है अनमैच्ड प्रोसेसर है। ओके दोस्तों, नेक्स्ट जो मेरा पिक रहेगा वो रहेगा फिर से एक प्योर एंड्रॉयड फ़ोन जिसका मैं बहुत पसंद करता हूँ, गूगल पिक्सल 4a। जिन लोगों का फोटोग्राफी पे ज़्यादा कंसंट्रेशन है, आजकल दुनिया में तीन कैमरा चार कैमरा आता है, लेकिन गूगल पिक्सल 4a में एक ही कैमरा है और एक ही कैमरा का इतना ज़्यादा परफॉर्मेंस अच्छा है, आप बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं करेंगे फ़ोन लेके। गूगल पिक्सल 4a ये सेल के दौरान अवेलेबल है 25,999 पे। काफ़ी अच्छा डील है, इससे अच्छा डील पिक्सल में नहीं मिलेगा। दोस्तों नेक्स्ट जो मेरा डील है ये है ओप्पो रेनो 6। जो हम 30 से 40 के के बीच में देखे थे वो था ओप्पो रेनो 6 प्रो और ये है ओप्पो रेनो 6 5G और इसका जो प्राइस है ये है 29,990 रुपीज़, तो जस्ट 30,000 रुपीज़ है। और इसमें इसका जो सबसे बड़ा यूएसपी है वो है 65 वाट चार्जिंग और मीडियाटेक डायमेंसिटी 900 प्रोसेसर। थोड़ा सा प्रोसेसर पुराना है लेकिन उतना भी खराब प्रोसेसर नहीं, नहीं है, और 19 हर्ट्ज डिस्प्ले, ओके, 65 वाट भूख चार्जिंग, ओके, तो ये भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। दोस्तों नेक्स्ट जो मेरा पिक है वो है मोटोरोला एज 20 5G। इसका जो प्राइस है ये है 29,999, मतलब 30,000 के बीच में है। और इसका जो सबसे बड़ा यूएसपी है इसका स्क्रीन 144 हर्ट्ज स्क्रीन है। हम लोगों के नॉर्मली 60 हर्ट्ज और 190 हर्ट्ज 120 हर्ट्ज तो आ, मतलब थोड़ा फ्लैगशिप रेंज में आता है। इसका जो फीचर है ये है 144 हर्ट्ज, मतलब गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन है। अगर आप BGMI या एस्फाल्ट 9 खेलेंगे तो इसमें काफ़ी अच्छा आपका रिफ्रेश रेट मिलेगा। ओके, तो और इसका जो प्रोसेसर है वो है Snapdragon seven seven eighty G processor, थोड़ा सा पुराना प्रोसेसर है, 108 मेगापिक्सल Camera है। मोटोरोला का कैमरा जो स्टॉक एंड्रॉयड प्रोसेसर वाला कैमरा होता है काफ़ी अच्छा होता है, तो ये भी आपके लिए एक ऑप्शन बन सकता है। दोस्तों नेक्स्ट जो पिक है मेरा वो है Realme X7 Max। दोस्तों Realme X7 का मैक्स जो थोड़ा छः महीना पुराने लॉन्च हुआ था, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था। इसका जो प्रोसेसर है इसका मीडियाटेक डायमेंसिटी 1200 वाला प्रोसेसर है, जो कि मीडियाटेक का काफ़ी अच्छा प्रोसेसर माना जाता है। OnePlus Nord 2 में भी वही सेम प्रोसेसर है, काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है और इसका भी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। और इसका जो स्क्रीन है ये है 120 हर्ट्ज स्क्रीन, तो काफ़ी अच्छा ये प्रोसेसर मिलेगा और गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन है। जो मेरा नेक्स्ट पिक रहेगा वो है OnePlus Nord 2 5G। ये बहुत अच्छा फ़ोन है, इसका मैं खुद यूज कर चुका हूँ, मैं एक मेरा दोस्त के पास है। इसका कैमरा इस रेंज में काफ़ी अच्छा है। हाँ, ये हसल ब्लैड वाला कैमरा नहीं है, लेकिन इसका प्रोसेसर, इसका जो परफॉर्मेंस है, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, OnePlus Nord 2 का जो कैमरा परफॉर्मेंस है वो OnePlus 9R से भी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं OnePlus 9R खरीदने के लिए, मैं तो रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं करूंगा 9R खरीदने का, मैं तो रिकमेंड करूंगा OnePlus Nord 2 आप ले लीजिए, जिसका वो ये जो है आपका थर्टी थाउजेंड बीच में आएगा और आपका वो HDFC bank का कार्ड का ऑफर भी मिल जाएगा। तो दोस्तों इसमें ख़त्म, इसमें ये सेक्शन ख़त्म होता है। तो जो नेक्स्ट खत, रेंज आता है, जो इंडियन, जिसमें लगभग 60 टू 70 परसेंट लोग इसी रेंज में फ़ोन खरीदते हैं, वो है टेन थाउजेंड से लेके ट्वेंटी थाउजेंड तक। जो सबसे अगर मेरा पहला पिक रहेगा टेन से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में, वो रहेगा Realme Narzo 30 5G। 15,000 के रेंज में ये आपको 5G दे रहा है और वो भी 6 बैंड्स ऑफ 5G दे रहा है, मतलब एक जेन्युइन 5G फ़ोन है और मीडियाटेक डायमेंसिटी 700 प्रोसेसर है। 15,000 के रेंज में ये प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, 5000 मिली एम्पियर बैटरी है, तो ये काफ़ी अच्छा डील हो सकता है। इसमें दो वर्जन आता है, फोर जी बी रैम और four G B sixty four G B और six G B one twenty eight G B, आपके हिसाब से आप चूज कर सकते हैं। टेन से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में ये फ़ोन जो है ये बेस्ट फ़ोन रहेगा, ये मेरा रिकमेंडेशन है। दोस्तों जो मेरा नेक्स्ट पिक है वो है Realme 8 Pro। ये इसका जो प्राइस है 17,999, जो six G B one twenty eight G B के लिए और eight G B two fifty six G B के लिए नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। ये भी एक काफ़ी अच्छा डील है। मैं पिछले जो बताया Realme Narzo 5G, वो इसलिए बेस्ट बताया क्योंकि उसका रेंज जो है फिफ्टीन थाउजेंड से नीचे आ रहा है। अगर आप तीन हज़ार ज़्यादा खर्च करेंगे तो इससे अच्छा फ़ोन आपको मिलेगा नहीं। इसका जो मेन यूएसपी है वो है seven twenty G processor, four thousand five hundred milli ampere battery, super AMOLED display है। काफ़ी Realme काफ़ी अच्छा ये फ़ोन को बनाया है और इसमें ये आपका एक ऑप्शन हो सकता है। दोस्तों जो मेरा नेक्स्ट पिक रहेगा वो रहेगा Samsung F22।
आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं रियलमी और ओप्पो, वीवो सब चाइनीज़ ब्रांड के बारे में बता रहा हूँ, ऐसा नहीं है। जो आपको अच्छा आपको बजट में आएगा, क्वालिटी अच्छा रहेगा, मैं वही फ़ोन आपको सजेस्ट कर रहा हूँ। सैमसंग एफ ट्वेंटी टू, इसमें six G B RAM, eight twenty G one twenty, इसमें six G B one twenty eight G B के साथ आपका fourteen thousand four hundred ninety nine मतलब फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रहेगा। तो इसका जो मेन यू एस पी है वो है इसका battery, six thousand milli ampere hour battery है, ठीक है। MediaTek Helio G Helio G eighty processor है, मतलब ये गेमिंग चिपसेट है बेसिकली बेसिकली ये गेमिंग सेंट्रिक फ़ोन है। कैमरा भी सैमसंग का अच्छा ही रहता है और इसमें एमोलेड डिस्प्ले नहीं है, एच डी डिस्प्ले है। लेकिन 15,000 के रेंज में आपको जो बैटरी परफॉर्मेंस मिलेगा और चिपसेट का परफॉर्मेंस मिलेगा इस रेंज में ये बेस्ट है। दोस्तों जो मेरा नेक्स्ट पिक रहेगा वो रहेगा Motorola S twenty fusion five G. इस ये आ, ये जो फ़ोन है ये आपको आएगा 19,999 में और इसमें six G B RAM one twenty eight G B RAM version रहेगा। और जो एट जी बी रैम वाला वर्जन है ये थोड़ा सा दो हज़ार ऊपर चला जाएगा, लेकिन six G B one twenty eight G B जो स्टॉक एंड्रॉयड है उसके लिए काफ़ी अच्छा होता है। मोटोरोला स्टॉक एंड्रॉयड का परफॉर्मेंस के लिए जाना जाता है। इसका जो मेन यू एस पी है वो है तीन चीज़, ये है नाइन्टी हर्ट्ज डिस्प्ले दे रहा है और thirteen five G bands, twenty thousand के अंदर ये सबसे ज़्यादा फाइव जी बैंड्स देता है ये फ़ोन। तो ये आपका एक ऑप्शन हो सकता है, डेफिनेटली एक ऑप्शन हो सकता है। इसमें काफ़ी और भी यूएसपी है, इसमें 108 मेगापिक्सल कैमरा है और इसका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U प्रोसेसर है, मतलब गेमिंग चिपसेट है, आप इसमें गेमिंग अच्छा कर सकते हैं। और बैटरी जो है, इसका बैटरी जो है वो चलेगा आपका 5000 एम ए एच बैटरी भी है, तो इसका काफ़ी 20,000 के बीच में ये और एक बेस्ट ऑप्शन भी रहेगा, आपको मैं बता रहा हूँ। दोस्तों जो मेरा नेक्स्ट पिक रहेगा वो रहेगा Samsung Galaxy A twenty two five G. ये 17,500 में आपको आएगा और इसमें six G B one twenty eight G B RAM रहेगा। इसका जो मेन यू एस पी है वो है five thousand milli ampere battery. दोस्तों अगर आपको सैमसंग बहुत ज़्यादा पसंद है तो आप ये लीजिए। मैं तो ये डिवाइस को थोड़ा सा कम रेकमेंड करूंगा क्योंकि इसका जो बिल्ड क्वालिटी है मैं एक बार देखा था, ये इतना अच्छा नहीं है। फिर भी अगर आप सैमसंग का फ़ैन है, सर्विस, क्योंकि सर्विस में सैमसंग सबसे बेस्ट है, उसका नेटवर्क काफ़ी अच्छा है, अगर सैमसंग में आप पैसा खर्च करना चाहते हैं तो ये फ़ोन आप ज़रूर ले सकते हैं। ओके, तो दोस्तों ये था मेरा दस हज़ार से लेके बीस हज़ार के बीच में पिक। अनफॉर्चुनेटली इस बार रेडमी को मैं पिक नहीं कर रहा हूँ क्योंकि रेडमी में इस साल में जो फ़ोन है मुझे थोड़ा सा पसंद नहीं आए। तो और एक सेगमेंट का डिस्कस कर लेते हैं जो इंडियंस इसमें भी काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं, वो है बिलो टेन थाउजेंड। बिलो टेन थाउजेंड में इस सेल के दौरान अगर बिलो टेन थाउजेंड आप फ़ोन लेंगे तो आप थोड़ा पैसा वेस्ट कर रहे हैं। फिर भी एक जो मेरा चॉइस है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, वो है मोटोरोला जी टेन पावर। ओके, इसका जो प्राइस है टेन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ है। कार्ड लगाने के बाद दस हज़ार के नीचे आ जाएगा, इसलिए मैं इसको पिक किया। बाकी जो फ़ोन्स है सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड में, वो एट थाउजेंड में, वो आपको उतना परफॉर्मेंस नहीं देंगे, ठीक है। तो ये जो है ये थोड़ा सा ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, इसलिए मैं पिक किया हूँ। इसका जो मेन यूएसपी है वो है six thousand milli ampere battery, ten thousand के नीचे सिक्स थाउजेंड मिली एम्पियर बैटरी और थोड़ा मोटोरोला का ब्रांडिंग के साथ, स्टॉक एंड्रॉयड के साथ ये क्वालिटी वाला आपको परफॉर्मेंस देगा, इसलिए मैं इसको पिक किया हूँ। तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का वीडियो? मुझे ये उम्मीद है ये वीडियो आपको जरूर हेल्प करेगा। ये जो चार पाँच दिन का आपका flipkart और amazon में सेल रहेगा, ये जो वीडियो है इसमें मैं स्पेशली Mobile Phone का डील बताया हूँ। आगे भी एक दो वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा अगर मुझे टाइम होगा तो। जो बाकी electronics का डील है, अगर और कुछ अच्छा चीज में आपको डील मिल रहा है और उसका भी वीडियो मैं जरूर बनाऊंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों में जितना हो सके शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को जरूर दबाइए और मैं मिलता हूँ आपको मेरा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।